वाईल लाइप में किसी भी जानवर के लिए सर्वाइब करना आसान नहीं वता शिकार हो या शिकारे हर किसी को खाना डूंडने और जान बचाने के लिए संगर्ष करना पड़ता है नेटर ने हर जानवर को खास ताकत दी है साथ ही एको सिस्टम मेंटेन रहे इस बात का भी कुदरत ने पूरा ध्यान रखा है समय के साथ साथ जानवरों ने जीने का तोड तरीका बदला है और जंगल में सर्वाइव करने के अलग अलग तोड तरीके निकाल लिए गए है लेकिन कई बार ऐसी गटनाई भी वाइल लाइफ में देखने को मिल जाती है जिसकी कलपना करना भी बहुत मुश्किल है इगल को वैसे तो एक अच्छा और शाते शिकारी के रोग में माना जाता है लेकिन पासा पलटते देर नहीं लगती आज हम आपको ऐसी ही मज़ेदार क्लिक दिकाएंगे जिनमें आप इगल को शिकारी के तोर पर नहीं बल्कि दूसरे जानवरों का शिकार बंदे देखेंगे इगल वसेश वॉल्फ एक इगल हवा में काफी उचाई से अपने टार्गेर को स्पोर्ट कर लेती है इसके पंजे और चोंच भी बहुत तेज होते है एक ही बार में ये अपने शिकार को चारो खाने चिच कर देती है लेकिन हर बार इगल की किसमत अच्छी हो ऐसा तो जरूरी नहीं है ओल्डन इगल एक बेडिय पर अटेक करती है लेकिन बेडिय भी आसाने से हार मानने वाले जानवरों में से नहीं होता बेडिय पलट वार कर देता है और इगल से मुकाबला कर लेता है और दोनों के बीच कुछ देर तक संगर्स जारी रहता है लेकिन कुछ ही देर में सारा गेम पनट जाता है बेडिय इस इगल को जमीन पर गिरा देता है और उसे उठने का मौका तक नहीं देता बेडिय अपने जब्डे से इगल को काटता है और इगल जट पटा हट के साथ अपना दम दोड देती है दोस्तु बेडिये भी बहुत अच्छे शिकारी माने जाते है वो हर प्रकार के वातावरन में शिकार करने में माहिर होते है और इनके दात भी बहुत नुकीले होते है एक बार अगर अपने दातों से किसी पर हमला कर देते है तो उस जानवर का बच बाना बहुत ही मुश्किल होता है वेसे आम तोर पर इगल्स को बेडिय का शिकार करने के आदत होती है और उनके लिए ये ज़्यादा चुलोती पूर्ण भी नहीं होता ये बेडिया इगल को देखते ही दोड लगाना शुरू कर देता है लेकिन इगल की रफ्तार बेडिय से काफी ज़्यादा होती है और इसलिए बेडिया पकड़ा जाता है परन्तु कभी कभी परस्तितियां बिल्कुल ही वीपरित देखने को विलती है मंकी वसेस इगल इगल फूड चेन की लिस्ट में सबसे टोप पर आते हैं इन्हें किलर बर्स की सेनी में भी रखा जाता है इगल ज्यादा तक टिपिक मिलने के बाद यह कुछ दिन बीना खाने के भी रह सकते हैं एक इगल के मुकाबले बंदर काफी कमजोर माने जाते हैं लेकिन कहा जाता है ना अनेकता में ही एकता होती है और इसी एकता का संदेश देते यहां यह बंदर नजर आते हैं कुछ सरारती बंदर मिलकर इगल को लेते हैं इगल यहां से बचने के लिए लाग कोशिश करती है लेकिन उसके एक फंक में चोट लगी होती है जिस कारण वह उड़ नहीं पाती फिर भी इगल बंदरों को डराती है और उनसे मुगाबला करती है वहीं दूसरी और बंदर मिलकर इगल को परेशान कर रहे होते है लेकि रंच में सब कुछ बदल जाता है एक रेस्क्यू टीम यहां पहुच जाती है और बंदरों के बीच से इस इगल को रेस्क्यू कर लिये जाता है डोक्स अटेक इगल कुट्टों को जब गुसा आ जाए तो वह बड़े से बड़े जानवर पर भी बोकना और गुर्रा शुरू कर देते हैं और उनसे पंगा मोल ले लेते हैं इस क्लिप में दो कुट्टे मिलकर इस इगल को बुरी तरह गायल कर देते हैं वहाले एक इगल एक कुट्टे का शिकार करने की कोशिश कर दी है लेकिन तुरंत ही दूसरा कुट्टा इस इगल पर अटेक कर देता है दोनों ही कुटे काफी गुसे में होते हैं और इस इगल को बुरी तरह गसीडते हैं और उसके बाद उसके दोनों पंगों को गायल कर देते हैं और इगल को सोचने पर मजबूर कर देते हैं कि आखिर उसने उस कुटों से पंगा क्यों लिया ये दूसरी क्लिप भी काफी कि लें पर थोड़ी ही देर में पपी वापस गर आ जाता है इस अज्ञ क्लिप में भी इगल कुटों से पंगा लेती है पहले तो वह कुटों पर अटेक करती है पर तभी दूसरा कुटा वहाँ पहुंच जाता है और इगल के चंगूल से अपने साथी को चुड़ा कर आजात करा लेती है लेपड हंस एन की लीगल मार्सल लीगल अफरीका में पाई जाते है और इनकी ताकत बेश शुमार होती है इनके पंको का साइज 8.2 फीट तक होता है और इनका बोडी का वज़र 15 पाउंड तक होता है एक एडल्ट वुमन बिंग को भी यह अपने पंजों से उ क्लिप को देखिए एक मार्शल लीगल आराम से मेदार में बेटा हुआ है और कुछ ही दूरी पर तेंदुवा काप लगाए हुए बेटा होता है यह अपनी ताकत और शक्ति दोनों का परदशन करता है और इगल पर हमला कर देता है इगल को संबलने का मौका तक नहीं मिल और इसी तरह से तेंदुवा के लंच का इंज़जम हो जाता है तेंदुवा के शिकाद करने के टेखनिक भी कमाल की होती है यह जंगली सुऊर, पक्षियों और हीरन का शिकार करते है वैसे तो मार्शल लीगल भी किसी मामले में इन से कम नहीं होते लेकिन इस बार यह तें ब्लेक मामबा और पफेडर का भी शिकार करते हैं और इनका जहर भी इगल का कुछ नहीं बिगार पाता लेकिन वाइल नाइप में कभी क्या हो जाए यह कोई नहीं जानता ब्राउन स्नेक एगल और ब्लेक मामबा की इस लडाई में इस ब्लेक मामबा का पलड़ा बारी नजर आता है वो एगल को लडाई में हारा चुका होता है और रही सही कसर लेपड द्वारा पूरी कर दी जाती है लेपड ब्लेक मामा के चंगुल में फसे इस इगल पर वार करके इसकी जिन्दगी खत्म कर देता है यकीनन ये ब्राउन सने के लिए बुरा दिन होगा इसलिए इसे बचाव का कोई भी मोका नहीं मिल पाता जंगल में कोई भी इस्तान एजा नहीं है जहां कोई भी धीव गुदगोवा सुरक्षित समझ सके यहां तक कि पेड की उचाईयों पर भी जानवरों को अन्य जानवरों से खत्रा रेता है टोनी इगर उचे टहनियों पर अपना गोसला बनाते है लेकिन यहां भी वो लेपड से सुरक्षित नहीं है लेपड पेडों पर चड़ने में काफी माहिर होते है और उची टहनि पर चड़कर यह तेनदवा इस टोनी इगर का शिकार कर लेता है वीडियो में आप देख सकते हैं कि लेपड ने इगल को अपने मूँ में दबाया हुआ है पेड से नीचे उतरने के बाद यह आराम से अपने बोजन का लुप तूटाता है लेपड के पास पेडों पर चरने की एक अनोकी शमता होती है और यह इतने बड़े जानवर के लिए यह बिल्कुल भे साधारण नहीं है असल में बोजन की तलाज में ही लेपड की पेडों पर चरने की यह कला विक्सित हो गई है दोस्तों दुनिया पर में इगल की साथ से ज़्यादा प्रजातिया पाई जाती है और हर्जेंटिना को छोड़ कर बाकि सभी महा दूइकों में इगल मोजोद है लेकिन इगल की कही प्रजातियों पर उनके अस्तितों का खत्रा मनरा रहा है पेनेजुएना और ब्राजिन जैसे कहीं देशों में जंगल की कटाई के कारण इगल की आबादी खत्म होती जा रही है ऐसा कहा जाता है कि अगर जर्ची पर इंसन ना होते तो वाइल लाइफ जादा अच्छे से जलती दोस्तों आज की वीडियो को यहीं एंड करते हैं